Samajwadi party के प्रदेश अध्यक्ष Naresh Uttam Patel जी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं। दो दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया है नैमिषारण्य में। वहां पर जो है वो आज पहला दिन का समापन हुआ है। बात करते हैं सर, क्या कुछ संदेश दिया आप लोगों ने कार्यकर्ताओं को?
संदेश तो लगभग आपके संज्ञान में आ ही गया होगा कि भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से फेल है और आंकड़ों के साथ Samajwadi party के विकास और भारतीय जनता पार्टी के विकास का तुलनात्मक व्याख्यान भी हमारे वक्ताओं ने किया है। देश के हालात पर भी चर्चा की है कि भारतीय जनता पार्टी ने देश को पूरी तरीके की अर्थव्यवस्था को चौपट कर दिया। हर आदमी महंगाई से परेशान है, हर आदमी बेरोजगारी से परेशान है, किसान की फसल का मूल्य नहीं मिल रहा है, महिलाओं का सम्मान नहीं है, महिलाओं के साथ छेड़छाड़ हो रही है और कानून व्यवस्था पूरी तरीके से UTTAR PRADESH की ध्वस्त है, जिसका जीता जागता उदाहरण न्यायालय में जज के सामने हत्या हो, गोली चले, इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा UTTAR PRADESH का, इतनी खराब कानून व्यवस्था का।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लोग कह रहे हैं हम 80 की 80 सीटें जीतेंगे, मेहनत चाहे जितनी कर लें आप लोग।
अब वो तो कह सकते हैं कि 542 में 542 जीतेंगे, तो झूठ का तो उनका कोई जोड़ है नहीं, झूठ बोलने में उनका कोई जोड़ नहीं है, लेकिन जनता बता देगी कि 80 से जीरो हटा देगी।
कल का क्या शेड्यूल रहेगा कार्यक्रम का?
80 से जीरो UTTAR PRADESH में जनता हटा देगी।
नहीं, कल का यहाँ जो कार्यक्रम है, कल का क्या शेड्यूल रहेगा? अखिलेश जी कैसा है यहाँ पे, किस टाइम तक आएंगे?
कल यहाँ पर राष्ट्रीय अध्यक्ष जी 11 बजे आ जाएंगे और 11 बजे के पहले लोकतंत्र का भविष्य पर चर्चा करूंगा और पहला वक्ता मैं हूँ। उसके बाद में समाजवाद और लोकतंत्र पर मौलाना कादरी साहब हमारे बोलेंगे, उसके बाद माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बोलेंगे और 2 बजे समापन हो जाएगा।
तो क्या रथ यात्रा कल भी कोई निकाली जाएगी?
आज जानकारी करके बता दूं।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना Naresh Uttam Patel जी को, बहुत ही साफ गोई से अपनी बातें कही और साफ तौर पर कहा कि कल akhilesh yadav यहाँ पर आएंगे और वो अपने विचार भी रखेंगे, साथ ही साथ भारतीय जनता पार्टी पर भी हमलावर नजर आए। कैमरामैन आशुतोष के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, सीतापुर।